पिछले अगस्त महीने में पेंच नदी में बाढ़ आने से रामटेक पारशिवनी मार्ग पर पेंच नदी के ऊपर नायकुड़ के समीप पुलिया पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसमें इस पुलिया की दोनों ओर की लोहे की रैलिंग पूरी तरह बह गई थी तथा पुलिया के ऊपर का रोड उखड़ गया था, जिस वजह से यहाँ से गुजरने वाले छोटे बड़े वाहन चालक जान हथेली पर लेकर यहाँ से गुजर रहे थे। इसी के चलते यहाँ मंगलवार की रात दो वाहनों में भिड़ंत हुई और मोटरसाइकिल सवार का पाँव टूट गया। संबंधित विभाग की ओर से रोड का काम किया गया, मगर पुलिया के दोनों ओर क्षतिग्रस्त हुई रैलिंग लगाई नहीं जाने से यहाँ रोजाना कोई जानलेवा हादसा होता रहता है। विभाग ने इस समस्या को नजरअंदाज करने से यहाँ की पुलिया पर अब तक रैलिंग नहीं लगाई गई है। यह पुलिया क्षतिग्रस्त होते हुए भी यहाँ पर सुरक्षा के दृष्टिकोण से किसी भी प्रकार का इंतजाम नहीं किया गया, जो जानलेवा साबित हो रहा है। ना ही यहाँ पर बैरिकेड्स, ना ही दिशादर्शक फल, ना ही कोई सिक्योरिटी लगाई गई और ना ही यहाँ पर विनु व्यवस्था का इंतजाम किया गया। यहाँ दुर्घटना होने की संभावना होते हुए भी नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अधिकारी जानबूझकर यहाँ पर रैलिंग नहीं लगाने से यहाँ पर कभी भी नदी के ऊपर की पुलिया से वाहन नदी में गिरकर जान माल का खतरा पैदा हो गया है। इतना सब कुछ होते हुए भी यहाँ के अधिकारी इस पुलिया पर रैलिंग नहीं लगा रहे हैं। इस लापरवाही की वजह से यहाँ पर मंगलवार को एक परिवार उद्ध्वस्त होने से बचा, पर मोटरसाइकिल सवार का पैर टूटने से घायल हो गया तथा बड़ी मुश्किल से मां और बेटी की जान बच गई। इसी तरह अगर यहाँ पर रेलिंग नहीं लगाई गई तो आए दिन यहाँ पर बड़ा हादसा होने से कई और वाहन चालक की जान जा सकती है। इसलिए यहाँ के नागरिक और कई संगठनाओं ने अनेकों बार इस पुलिया की दोनों तरफ रैलिंग लगाने की मांग की है, पर प्रशासन के अधिकारी गहरी नींद में होने से अब तक इस पुलिया पर रैलिंग लगाई नहीं गई है, जो कि चिंता का विषय है। वहीं यहाँ पर अधिकारियों की लापरवाही की वजह से किसी प्रकार की दुर्घटना हुई या दुर्घटना में जीवित हानि हुई तो संबंधित ठेकेदार एवं अधिकारी पर हत्या का मामला दर्ज किए जाने की मांग पारशिवनी एवं आसपास के वाहन चालक कर रहे हैं। इसलिए समय रहते इस पुलिया की दोनों ओर जल्दी से जल्दी रेलिंग लगाने की मांग नागरिकों द्वारा की जा रही है। पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.